बहुत सारे बच्चों में कॉमन समस्या होती है, पढ़ाई में उनका फोकस नहीं बैठ पाता है। बहुत सारे लोगों में भी ये समस्या रहती है कि जब भी वो घर में आते हैं वो किसी भी तरह के प्रोडक्टिव मोड में नहीं रहते हैं, एकदम से रेस्ट मोड में चले जाते हैं। तो यहाँ पे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एडवाइस है और ये एडवाइस है आपके Bedroom को लेके। Bedroom की ऊर्जा रिजुविनेट करने वाली ऊर्जा होती है, Bedroom की ऊर्जा आपको रेस्ट देने वाली ऊर्जा होती है। बहुत गड़बड़ हो जाती है जब बच्चे Bedroom में बेड पे बैठ के पढ़ते हैं, लोग Bedroom में बेड पे बैठ के खाना खाते हैं, या लोग ऑफिस का या अपना काम कारोबार जो है वो बेड पे बैठ के पेंडिंग काम जो है कंप्लीट करना शुरू करते हैं। यहाँ पे ऊर्जाओं का टकराव होता है। बेड की जो ऊर्जा है शुक्र की ऊर्जा है, और जो काम को आगे बढ़ाने की, फ्लो में रखने की, पढ़ने की ऊर्जा है या पेंडिंग काम को कंप्लीट करने की ऊर्जा है, ये गुरु और शनि से जुड़ी होती है। तो ये ऊर्जाएं टकराती हैं, इसलिए Bedroom में रेस्ट रिक्रिएशन के अलावा कोई भी एक्टिविटी करना आपके लिए प्रोडक्टिव कभी नहीं रहता है।